साथियों नमस्कार। आज दिल्ली सल्तनत के साहित्य की बात करेंगे, जिसमें आप हसन निजामी, जियाउद्दीन बर्नी, मिन्हास सिराज, फख्र मुदब्बिर, इस तरह के जो बहुत से लेखक हैं, अमीर खुसरो खासकर, तो अमीर खुसरो का भी अध्ययन करना है। तो सबसे पहले हम इनकी जीवनी का अध्ययन करेंगे, इसके बाद इनका जो साहित्य है उसका अध्ययन करना है। तो एक संपूर्ण अध्ययन होगा हमेशा की तरह। इसके अंतर्गत आप सभी पूर्ण रूप से अध्ययन करेंगे कि जीवनी आपको इसमें पढ़ाई जानी है, पहले जो प्रश्न आते हैं उनको देखेंगे और इसके बाद हम बात करेंगे इनके साहित्य के बारे में। तो अभी साथी जुड़ने वाले हैं, थोड़ा देखते हैं। राजनारायण जुड़ चुके हैं, दिलशाद जुड़ चुके हैं, काफी समय के पाबंद रहते हैं आप सभी। तो study करनी है इनके बारे में। तो तो पिछली कक्षाएं आपको कैसी लगी मुझे बताएं। राजनारायण, दिलशाद, आप लोग जुड़े हुए हैं। हाँ, तो notes बिल्कुल आपके सामने है। और हसन निजामी जो कि शुरुआती एक लेखक, एक साहित्यकार, इसका अध्ययन करना है। तो तो फारसी अरबी साहित्य का अध्ययन पहले करेंगे, उसके बाद संस्कृत का, हिंदी का, उर्दू का ये बाद में study करेंगे। और आ, कहीं कोई आपको ऐसा लगता हो, कोई सुझाव देना हो तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। और क्वालिटी से लेकर जो क्वालिटी मैटर है और समझाने का जो कॉन्सेप्ट है वो इसी तरह निरंतर बना रहेगा। तो हसन निजामी जो ऐबक के काल का एक दरबारी इतिहासकार है, जन्म निशापुर, ठीक, कम पूछा जाता है। मंगोलों के उत्पीड़न के कारण, यानी कि जो मंगोल आ गए थे उत्तर पश्चिमी सीमा पर, गजनी वाले क्षेत्र में, अफगानिस्तान जो आज है, वहां पर काफी ज्यादा उत्पात था उनका। तो वहां के उत्पीड़न से परेशान होकर मैंने पहले भी बताया कि बलबन के काल में, इल्तुतमिश के काल में तमाम अच्छे खासे विद्वान वो भारत की ओर रुख किए। तो उनमें से ये भी एक था कि खुरासान से भारत आते समय इसकी संपत्ति को रास्ते में डाकुओं ने लूट लिया। तो ये एक बस सामान्य सा एक प्रश्न, एक बात है जो आपको जानना चाहिए। और हालांकि अभी तक इतना ये नहीं आया है, लेकिन फिर भी एक सेफ रहने के लिए ठीक है, क्योंकि बाहर, भारत से बाहर से आया और ये लूटा गया। ऐबक का दास्ता से मुक्ति पत्र यही लेकर आया। मैंने आपको बताया था कि जो गयास, गयासुद्दीन महमूद, गयासुद्दीन महमूद जो मोहम्मद गौरी का भतीजा था और राजधानी फिरोज कोह जो वहीं पास में ही है, गजनी के पास में ही, वहां फिरोज कोह में वो शासन करता था। तो निजामुद्दीन अहमद को, निजामुद्दीन अहमद को ऐबक ने भेजा था ये कहने के लिए कि भाई हमने मदद की है तो थोड़ा सा दास्ता से मुक्ति पत्र यानी गुलामी से एक मुक्ति पत्र बनता है, एक लेटर बनता है, तो वो बना दीजिए। तो निजामुद्दीन अहमद को भेजा, तब गयासुद्दीन महमूद ने भेजा था उस लेटर के साथ इसको, हसन निजामी को। तो हसन निजामी वो लेटर ऐबक के पास लेकर आए। तो ये मोस्ट इंपोर्टेंट है कि ऐबक का जो दास्ता से मुक्ति पत्र है, गुलामी से मुक्ति पत्र है, कौन लेकर आया है, ये काफी आ चुका है। पुस्तक है इसकी ताज उल मासिर, यानी कि गौरवशाली कार्यों का ताज। मासिर यानी कि गौरवशाली कार्य और ताज यानी कि एक तरह से मुकुट। ठीक, अरबी फारसी ये मैंने इसलिए लिखा हुआ है, वैसे ये बोल्ड किया हुआ है, ये खासकर फारसी में लिखी हुई पुस्तक है, बीच बीच में इसमें अरबी का भी प्रयोग है। तो बहुत अच्छा प्रश्न बन सकता है आगे के लिए कि ऐसी कौन सी पुस्तक है या कौन लेखक है जिसने फारसी में बुक लिखी लेकिन बीच बीच में अरबी का भी यूज किया है, क्योंकि मूलतः वो रहने वाला तो खुरासान उन्हीं क्षेत्रों का था, तो इसको अरबी भी आती थी, तो बीच बीच में अरबी का भी उल्लेख इसने किया है। अगर आपसे पूछा जाए ये पुस्तक किस लैंग्वेज में है तो है फारसी में, और बीच बीच में अरबी का भी प्रयोग है। इसमें ग्यारह सौ बानवे से लेकर बारह सौ अट्ठाईस तक का जो भारत है वो वर्णित है। तो बड़ा ही एक स्पष्ट सी बात है कि इसमें गजनी या उस क्षेत्र का जो पहले वर्णन पुस्तकों में हुआ करता था अब नहीं होता। कह सकते हैं कि यह पहली पुस्तक थी जो दिल्ली सल्तनत के इतिहास को गजनी और मध्य एशिया के इतिहास से अलग करती थी। ये बहुत सा कॉन्सेप्ट किताबों में भी क्लियर नहीं है, अधिकतर छात्रों को भी क्लियर नहीं है, इसको मैं क्लियर कर दूं। इसका मतलब ये है कि इस पुस्तक में दिल्ली सल्तनत के बारे में सबसे पहली बार दिखाई देता है कि गजनी और जो मध्य एशिया की बातें हैं वो इस पुस्तक में बिल्कुल भी नहीं है। बिल्कुल स्पष्ट रूप से भारत को लेकर ये लिखी गई पहली पुस्तक है, यानी कि जो मध्य, जो मध्यकालीन भारतीय इतिहास को लेकर, जो गौरी को लेकर जो बुक लिखी गई है पहली, वो ये है। इसमें गजनी का या मध्य एशिया के किसी भी चीज का जिक्र नहीं है। तो कह सकते हैं कि गजनी मध्य एशिया की बात इसमें बिल्कुल नहीं है। और पहला जो भारत का दिल्ली सल्तनत का पहला आधिकारिक और राजकीय इतिहास है, तो इसको लिखवाया गया ऐबक के द्वारा। तो क्लियर हुआ आपको कॉन्सेप्ट? मीनू शर्मा जुड़ चुके हैं, दिलशाद। हम्म। इसके बाद इसके अनुसार इल्तुतमिश की जालौर विजय के बाद कुफ्र का गढ़ इस्लाम का घर बन गया। यानी कि इसने कहा अपनी पुस्तक ताजुल मासिर में कि जब इल्तुतमिश ने जालौर को जीता तो वहां कुफ्र का गढ़ है वो इस्लाम का घर बन गया। तो एक प्रसिद्ध पंक्ति है जो पूछ ली जाती है। तो ये जो बुक है बहुत ज्यादा आती है, आपको पता होना चाहिए। और ये एक पंक्ति कि दिल्ली सल्तनत के इतिहास को गजनी और मध्य एशिया के इतिहास से अलग करती है। तो ये काफी ज्यादा पूछे जाने वाले प्रश्न हैं। तो हसन निजामी से प्रश्न इतने बनते हैं, ये ऐबक के काल का है, तो किसी का कोई प्रश्न हो, कोई संशय हो इसको लेकर तो रख सकते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिए। फिर आगे देखते हैं फख्र ए मुदब्बिर, जो अगला एक दरबारी इतिहासकार है। कौन से प्रश्न बनते हैं, कितने बनते हैं, वो जानेंगे। ठीक, अब आगे फख्र ए मुदब्बिर, तो काफी अच्छे खासे लेखक हैं यहाँ। फख्र ए मुदब्बिर ऐबक और इल्तुतमिश के काल का है ये, और भारत के पहले मुस्लिम राजनीतिक विचारक, यानी कि राजनीति पर काफी अच्छा खासा इस व्यक्ति ने लिखा। तो ये प्रश्न बहुत ज्यादा आता है। एक तो दरबारी तो पता ही होना चाहिए कि किसके काल के हैं, और ये भी पता हो। पुस्तक है आदाब उल हर्ब वल शुजा। ये पुस्तक का बिल्कुल सही और सटीक नाम है कि आदाब उल हर्ब व अल शुजा, कि सुजात ता कहीं कहीं लिखा हुआ है वो गलत है, शुजा ही है। और इसका अर्थ है, हर्ब का मतलब युद्ध होता है, हर्ब का मतलब युद्ध, शुजा का मतलब वीरता हो गया, तो युद्ध और वीरता का आदाब यानी कि शिष्टाचार, ठीक, तो वही इसका अर्थ है। तो अच्छी बात यह है इस पुस्तक को लेकर कि इसमें पूछा जाता है कि इसमें किस चीज का वर्णन ज्यादा है, तो युद्ध प्रणाली और शासन प्रबंध। युद्ध प्रणाली प्रश्न बहुत बार आ चुका है, कई बार प्रश्न आ चुका है कि इस पुस्तक में मेनली कौन सा कंटेंट है, तो वो है युद्ध प्रणाली के बारे में। तो ये इल्तुतमिश को इसने समर्पित की। और अगली पुस्तक है शज्र ए अंसाब। अंसाब यानी कि एक तरह से वंशावली होती है, तो इसमें इतिहास लेखन पर पहली फारसी में पुस्तक है। भारत में इतिहास लेखन पर पहली फारसी पुस्तक, चूंकि हसन निजामी चूंकि पहले लिख दिया है इसलिए ऐसा ना माने, तो पहली जो फारसी पुस्तक है भारत के इतिहास लेखन पर वो यही है, इसमें वंशावली दी गई है। तो ये अंसाब यानी कि वंशावली, ये पुस्तक हालांकि कम पूछी जाती है, ये बहुत ज्यादा आती है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। अगली बात है नूरुद्दीन मोहम्मद औफी। औफी या अवफी एक ही बात है। यह सिंध और मुल्तान के शासक कुबाचा और इल्तुतमिश का दरबारी था। इसकी पुस्तक है जवामी उल हिकायत, मोस्ट इंपोर्टेंट। इसने इसे जुनैदी के पुत्र निजामुल मुल्क मोहम्मद को समर्पित किया। जुनैदी यानी कि आपको पता होगा, कमेंट बॉक्स में बताएं जुनैदी कौन था, जुनैदी कौन था, कमेंट बॉक्स में बताएं। राम हरि जुड़ चुके हैं, राधे राधे। जुनैदी कौन था कमेंट बॉक्स में बताएं। बिल्कुल बहुत सही बात, तो जो जुनैदी है वो इल्तुतमिश का प्रधानमंत्री था, बिल्कुल सही बताया। तो जुनैदी के पुत्र निजामुल मुल्क मोहम्मद को यह पुस्तक समर्पित की गई है। इसमें चुंबकीय कंपास यानी दिशा बताने वाला एक उपकरण होता है, वो इसमें वर्णित किया गया है इस वाली पुस्तक में, जवामी उल हिकायत में। तो ये भी पूछ लिया जाता है। तो नूरुद्दीन मोहम्मद ऑफिस से इतने ही प्रश्न बनते हैं, कुछ एक्स्ट्रा अगर बनता हो तो आप बताएं, कभी एग्जाम में आया हो। भारती जुड़ चुकी हैं, आप लोग समय से जुड़ा करिए। अब अगला व्यक्ति है मिन्हास उस सिराज। एक आ, पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मिन्हास की बात करेंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा प्रश्न आते हैं मिन्हास उस सिराज से। तो अभी तक तो ये एक एक दो दो प्रश्न वाले व्यक्तित्व हैं, एक एक दो दो प्रश्न इन्हीं इतिहासकारों से पूछे जाते हैं। ये मिन्हास उस सिराज यानी कि थोक के भाव में अब प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। मिन्हास, मिन्हास उस सिराज जन्म इतना तो नहीं पूछा जाता, बस यह है कि कभी-कभी क्रम लगवा लिया जाता है कि कब कौन सा इतिहासकार किस काल में था। तो ग्यारह सौ तिरानवे तो आप इल्तुतमिश भी याद रखेंगे बिल्कुल। इल्तुतमिश का खास, इल्तुतमिश के वंशज रजिया, इनका खास दरबारी इतिहासकार रहा मिन्हास उस सिराज। धर्मशास्त्र की बहुत अच्छी जानकारी, विधिशास्त्र यानी कि कानून का एक ज्ञान होना, और चूंकि कानून धर्म से ही जुड़ा होता था, धर्म के आधार पर ही निर्णय होते थे, तो धर्मशास्त्र का भी इसको अच्छा खासा ज्ञान था। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट भी कह सकते हैं। बारह सौ छब्बीस में गौर के सुल्तान ताजुद्दीन न्यालतगीन के पास निमरोज में दूत बनाकर भेजा गया। ये बात पता होनी चाहिए क्योंकि आप मिन्हास उस सिराज को पढ़ रहे हैं, अच्छे खासे प्रश्न यहाँ से बनते हैं इस इतिहासकार से। तो एक इसको कहाँ दूत बनाकर भेजा गया था, निमरोज, वहीं ईरान में एक जगह है। तो ये एक प्रश्न इंपॉर्टेंट कह सकते हैं, लेकिन इतना अभी आया नहीं है। सत्ताईस में नासरुद्दीन कुवाचा ने इसे मदरसाए फिरोजी में शिक्षक बनाया, यानी कि इसका मतलब है कि ये मिन्हास उस सिराज सीधा जो भर्ती हुआ, नियुक्त हुआ कुवाचा के सिंध मुल्तान में। कुवाचा, नासरुद्दीन कुवाचा जो सिंध और मुल्तान का उस समय शासक था, उसके दरबार में ये पहुंचा और इसको मदरसाए फिरोजी में इसको एक teacher बना दिया गया, क्योंकि इसको ज्ञान इन सब चीजों का काफी अच्छा था। ये बारह सौ अट्ठासी गलत लिख गया है, इसको अट्ठाईस करिए। बारह सौ अट्ठाईस में जब कुवाचा ने उच्च जीता, ठीक, इसको अट्ठाईस करिए। इल्तुतमिश ने बारह सौ अट्ठाईस में जब कुवाचा से उच्च जीता, यानी कि उच्च यानी कि जो आ, मुल्तान के पास में जगह है, तो सिंध मुल्तान वाला क्षेत्र आप मान लीजिए, वहां ये जीता, यानी कि इल्तुतमिश जब कुवाचा को हराता है तब मिन्हास उस सिराज इल्तुतमिश को प्राप्त होता है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट लाइन है कि इल्तुतमिश को ये मिन्हास उस सिराज कहाँ से प्राप्त हुआ, तो वो है सिंध मुल्तान यानी कि उच्च का क्षेत्र, वहां से मिला। बारह सौ इकतीस में इल्तुतमिश के ग्वालियर अभियान के दौरान इसने सेना को तजकीर यानी कि धर्म उपदेश दिए और फिर प्रभावित इससे इल्तुतमिश हुआ और उसे ग्वालियर का काजी बना दिया गया। तो यानी कि जो ग्वालियर का अभियान था काफ़ी इंपॉर्टेंट था, जिसमें रजिया से भी इल्तुतमिश प्रभावित हुआ, उसको दिल्ली का शासन प्रशासन सौंप गया था जब ये ग्वालियर लड़ने गया था। तो प्रभावित होने के बाद टंके पर रजिया का नाम भी लिखवाया और उसको उत्तराधिकारी भी नियुक्त किया। तो यहाँ एक बात और जुड़ जाती है कि ग्वालियर अभियान के समय, चूंकि हिंदुओं के विरुद्ध था, तो ग्वालियर अभियान के समय सेना में एक तरह से मोटिवेशन करना, मोटिवेशनल कुछ बातें कहना, तो इसके लिए एक उपदेश के लिए मिन्हास को बुलाया गया। मिन्हास ने बहुत अच्छे से दिया और सेना जीती भी थी, और इल्तुतमिश इस बात से भी प्रभावित हुआ और उसको ग्वालियर का ही काजी भी बना दिया गया। ये मोस्ट इंपोर्टेंट बात है, दोनों बहुत आया है, ये काफी ज्यादा प्रश्न आया है ये कि ग्वालियर अभियान के दौरान तजकीर किसने दिए यानी कि धर्म उपदेश किसने दिए, और ग्वालियर का काजी भी यह बना। मोस्ट इंपोर्टेंट है ये लाइन, काफी बार आ चुकी है। आप प्रैक्टिस सेट कोई भी हो उन्हें देख सकते हैं, खंगाल सकते हैं। सुरजीत जुड़ चुके हैं, अवधेश जुड़ चुके हैं, संजीव सभी जुड़ चुके हैं। निरंतर आप जुड़े रहिए इसी तरह से। Good evening Sanjeev. Balban के काल में यह मदरसा नासिरिया का प्राचार्य बना। देखिए ये भी एक तरह से पूरा का पूरा कॉलेज संभाला इसने, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फैक्चुअल पूछ लिया जाता है, मदरसा नासिरिया, ठीक, तो उसका प्राचार्य ये बना। इसने ना है ये, इसने बहरम शाह के सिंहासनारोहण, बहरम शाह जब गद्दी पर आया तो उसके लिए बधाई में एक कविता लिखी और नासिरुद्दीन महमूद के राज्याभिषेक के समय भी इसने एक कविता लिखी थी। तो ये कविताएं इस तरह की किसने लिखी, ये प्रश्न आ चुका है, ये प्रश्न मुझे लगता है किसी एग्जाम में आ चुका है, तो मेरी निगाह काफ़ी समय पहले इस पर पड़ी थी। और ये आप याद रखिए कि सिंहासनारोहण की जो बधाई है राज्याभिषेक के समय की कुछ कविताएं हैं इसने लिखी है, ये इंपॉर्टेंट है, हालांकि मोस्ट इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन प्रश्न आ चुका है तो निगाह आपकी इस पर जरूर होनी चाहिए। अगली पुस्तक है तबकात नासरी। इसकी एक पुस्तक है, आप यहाँ से पुस्तकें शुरू होती हैं इसकी, तबकात नासरी, ठीक। तबकात का मतलब है अध्याय, इतना पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तबकात का मतलब है अध्याय, नासरी यानी कि नासिरुद्दीन महमूद को चूंकि इसने समर्पित की थी, इस वजह से इसको नासरी नाम दिया गया, तबकात नासरी यानी कि नासिरुद्दीन महमूद के अध्याय। तो वही लिखा हुआ है तेईस तबके अध्याय। आगे बात करते हैं, कहीं कुछ ऐसा तो नहीं लग रहा कुछ छूट रहा हो आपका, कुछ इंपॉर्टेंट जो कॉन्सेप्चुअल चीजें हैं आपको ना बताई जा रही हो तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। सनी जुड़ चुके हैं। हम्म। तबकात नासरी बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, काफी ज्यादा आई है, ये आपको रटी होनी चाहिए। तबकात नासरी, इसमें तेईस तबके यानी कि तेईस अध्याय हैं। इल्तुतमिश रजिया के काल की नासरुद्दीन महमूद जो इसका नाती था, तो पौत्र था, तो इनके काल की सबसे ज्यादा प्रामाणिक सबसे प्रत्यक्ष पुस्तक है ये। मिन्हास ने खुद आँखों देखा हाल लिखा है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये कि इल्तुतमिश रजिया नासरुद्दीन महमूद के काल के, इसके काल के पंद्रहवें वर्ष तक इसने इसको लिखा, प्रत्यक्ष रूप से क्रमबद्ध लिखा, प्रामाणिक है और थोड़ा बहुत पक्षपात तो इतिहासकार करते हैं, लेकिन इसने ज्यादा नहीं किया, बहुत हल्का माइन्यूट सा है तो वो तो देखने को मिलेगा, लेकिन प्रामाणिक और प्रत्यक्ष है तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये दिल्ली सल्तनत के इतिहास के लिए है। मिन्हास का इसमें पक्षपातपूर्ण वर्णन है, तो अगर आपसे पूछा जाए कि पक्षपातपूर्ण वर्णन है या नहीं, थोड़ा भी है तो वो माना जाएगा, क्योंकि आपको अपनी निगाह बिल्कुल स्पष्ट रखनी है। तो पक्षपातपूर्ण वर्णन किया है इसने। इसके अनुसार कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपने नाम का खुतबा पढ़वाया तथा सिक्के चलवाए, यानी कि एक बात जो बिल्कुल प्रमाणित तो नहीं होती है कि ऐबक ने अपने नाम का खुतबा पढ़वाया, सिक्के चलवाए, लेकिन यही इतिहासकार है जो लिखता है कि ऐबक ने ऐसा कुछ किया था। हम्म मास्टर्स एकेडमी, किसी एकेडमी के ये शिक्षक लगते हैं और जुड़े हुए हैं। पच्चीस शमशी अमीरों का वर्णन, शमशी अमीरों का वर्णन यानी कि इसने अपनी इस पुस्तक में जो शमशी अमीर का मतलब है कि इल्तुतमिश का जो दूसरा नाम था वो शमसुद्दीन भी था, तो इल्तुतमिश के जो अमीर हैं उनके पच्चीस जो सरदार हैं उनका भी वर्णन इस पुस्तक में है क्रम से। तो किसी आ, खास ये बात हो जाती, कोई पुस्तक किसी अमीरों का या किसी प्रशासनिक अधिकारी का वर्णन इतना नहीं करती है, जबकि ये पुस्तक करती है, तो इस वजह से ये एक खास बुक है। बारह सौ साठ में यह पुस्तक नासिरुद्दीन महमूद को इसने सौंप दी। वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है कि यह पुस्तक लिखने के बाद मिन्हास सिराज ने तबकात नासरी को इतना सब कुछ काल का लिखने के बाद नासिरुद्दीन महमूद जिसका ससुर गयासुद्दीन बलबन था, मैं आपको वही बता दूँ कि इसका ससुर गयासुद्दीन बलबन था और बड़े शांतिपूर्ण उसने शासन किया, और इसको ही मिन्हास ने अपनी बुक सौंपी जिसमें इसने उसे दिल्ली का आदर्श सुल्तान कहा। Most very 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 most important कि मिन्हास ने, मिन्हास सिराज ने मिन्हास उस सिराज ने दिल्ली का आदर्श सुल्तान किसको कहा? तो वो है नासिरुद्दीन महमूद। इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया है एच जी रेवर्टी ने, पूछ लिया जाता है कभी कभी, लेकिन ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक, तो ये आपको पता होनी चाहिए। अब अगली बात करते हैं अमीर खुसरो के बारे में। वह सबसे ज़्यादा प्रश्न ये मान के चलिए इसी से आते हैं। वरुण शेखर जुड़े हुए हैं। पीपीटी क्लियर नहीं है, मास्टर्स एकेडमी का लिखना है भाई। अपना थोड़ा सा जो आ, आ, अपना जो पिक्सल लेवल है वो बढ़ा लीजिए, काफ़ी अच्छा दिखेगा आपको, ठीक, क्योंकि लाइव होता है, लाइव में आ, किसी प्रकार की कोई गुंजाइश नहीं होती है क्लैरिटी के लिए। हाँ, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और अमीर खुसरो की अब बात करते हैं, यानी कि वह व्यक्ति जो हर क्षेत्र में माहिर था, चाहे गायन है, चाहे कविता है, चाहे युद्ध है, ठीक, चाहे संगीत है, हर क्षेत्र में ये व्यक्ति काबिज था। प्रशासन में भी काफ़ी अच्छा काम किया। अमीर खुसरो की बात करेंगे, यहाँ जीवनी भी आप स्पष्ट कर लेंगे, जीवनी भी आपको पता चलेगी, और साथ में साहित्य तो है ही, साहित्य की class तो ये चल ही रही है। थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं ताकि आपको और साफ दिखे। हाँ, अमीर खुसरो, पहली बात तो ये बड़े विवाद की बात हो जाती है कि इसका जन्म कहाँ हुआ है ना, तो ये गड़बड़ नहीं होना चाहिए। जन्म कहाँ हुआ? पटियाली कासगंज। शुरुआत में क्या है, यहाँ एटा लिखा हुआ था, एटा जो एटा जिला है, ठीक, हाथरस आगरा के पास में, तो ये एटा में ही पटियाली जगह पड़ती थी। लेकिन जब एटा का विभाजन हुआ और विभाजन से कासगंज नाम का एक जिला बना, तो अब ये पटियाली जगह कहाँ लगती है? कासगंज में। तो आप कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए कि अब पटियाली कासगंज में पड़ता है, एटा में नहीं है, ठीक। मैं इसी क्षेत्र का हूँ, यहीं रहने वाला हूँ, तो ज़्यादा अच्छी जानकारी है, ऑथेंटिक है, तो गलती से बचे। वास्तविक नाम इसका यामुनुद्दीन मोहम्मद अबुल हसन, ये भी पूछा जा चुका है। पटियाली तो आता ही है, देखिए कितना इंपॉर्टेंट है, कितना इंपॉर्टेंट है ये आप देख लीजिए कि अमीर खुसरो का जो ये पूछा जाता है पटियाली, ठीक है, अगर एटा दिया हुआ है कासगंज नहीं है तो आप तो एटा, मैं आपको बता दूं, अगर दोनों दिए हुए हैं तो क्लियर कर लेते हैं, दोनों दिए हैं तो आप कासगंज को लगाइएगा, क्योंकि आपसे ये जानना चाहते हैं कि वर्तमान में आपको वो जगह पता है कि नहीं पता। तो दोनों दिए हैं तो आप कासगंज टिक करिए, अगर एटा अलग दिया तो एटा, अगर कासगंज है तो फिर कासगंज। हाँ, वास्तविक नाम भी पूछा जाता है, ये देखिए, तो ऐसा व्यक्तित्व है जिसका वास्तविक नाम, जगह, इवन जन्म की जो तिथि है वो भी पूछी जा चुकी है।
मित्र इसके जियाउद्दीन बरनी और अमीर हसन, ठीक, ये इसके अच्छे खासे मित्र हैं, आगे देखेंगे इनके बारे में जानेंगे। आ, जो अमीर हसन है वो तो इसके साथ बलबन के पुत्र शहजादा मोहम्मद के दरबार में भी ये रहे। तुर्कों की लाचिन या लाजिन, जो लाजिन शाखा है वहां से संबंधित है, ये तुर्क है, और उनकी भी जो लचिन या लाजिन है, इस ये कहीं कोई चाह है कहीं जा है, तो दोनों ही ठीक है, क्योंकि ये अरबी फारसी तुर्की इन शब्दों का थोड़ा सा अंतर होता है, जिस वजह से हर चीज़ सही लगती है। तो लचिन शाखा से संबंधित है। समकालीन आठ सुल्तान, ये पूछा जा, अच्छा प्रश्न है, बहुत सारे छात्रों ने पूछा है कि ये अमीर खुसरो ने कितने सुल्तानों का काल देखा। तो बहुत सी स्पष्ट सी बिल्कुल खास एक बात जो आप समझना चाह रहे हो तो यहाँ देख लीजिए कितने सुल्तानों का काल देखा। तो प्रश्न को समझिए, प्रश्न को समझिए कि कितने सुल्तानों का काल देखा। तो काल यानी कि जितना उन्होंने समय शासन किया, ठीक। तो अमीर खुसरो ने बलबन का पूरा काल देखा, क्लियर है इसमें, ठीक है। पहला कैकोबाद का पूरा काल देखा ही होगा, क्यूमर्स का ही देखा होगा, चौथा जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का, पांचवा अलाउद्दीन का, छठवां कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी का, सातवां नासिरुद्दीन खुसरो शाह और आठवां गयासुद्दीन तुगलक। अब मोहम्मद बिन तुगलक की बात करते हैं, कुछ और हो आपके पास जोड़ने के लिए बता दीजिए। बात कर रहे हैं सुल्तानों की, शहजादा मोहम्मद कुछ लगाने लगते हैं, शुरुआत देख लेते हैं। शहजादा मोहम्मद जो बलबन का बेटा है वो लगाने लगते हैं, वो सुल्तान नहीं था, पहली बात आपको बता दें। तो शहजादा मोहम्मद आप आगे ऐड नहीं करेंगे। जरूर अमीर खुसरो ने उसके दरबार से अपना साहित्यिक जीवन, अपना जो आ, कर्म जीवन है वो शुरू किया, ये मान सकते हैं। लेकिन सुल्तान की बात आ रही है तो वो सुल्तानों का काल देखने में जो पहला है वो बलबन लगेगा। अब मोहम्मद बिन तुगलक की बात करिए, गयासुद्दीन तुगलक खत्म होते हैं, ठीक है, लगभग 1325 में। इसको स्पष्ट कर लीजिए क्या बात थी इसमें, ताकि आपको रटना ना पड़े। गयासुद्दीन तुगलक 1325 में खत्म होता है, लगभग कुछ ऐसा होगा मार्च के करीब की बात होगी, वो खत्म होता है, फरवरी मार्च के करीब में वो खत्म होता है। और गयासुद्दीन तुगलक के खत्म होते ही एक दो महीने बाद 1325 में अप्रैल मई जून के आसपास में, अप्रैल के आसपास में निजामुद्दीन औलिया भी खत्म हो जाते हैं। गयासुद्दीन तुगलक खत्म होते हैं और निजामुद्दीन औलिया भी कुछ महीने बाद वो भी खत्म हो जाते हैं। और इनके छह महीने बाद 1325 में लगभग अक्टूबर के आसपास में अमीर खुसरो भी खत्म हो जाते हैं।
तो अब मोहम्मद बिन तुगलक का तो काल अभी शुरू ही हुआ था गयासुद्दीन तुगलक के बाद। मोहम्मद बिन तुगलक का काल शुरू हुआ है, बताओ क्या अमीर खुसरो ने मोहम्मद बिन तुगलक का पूरा काल देखा होगा? नहीं देखा। तो इसीलिए मोहम्मद बिन तुगलक को यहाँ पर ऐड नहीं माना जाता। दो चार महीने मोहम्मद बिन तुगलक के समय के देखे थे अमीर खुसरो ने, बस। क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट आपको सभी को? तो इस तरह से याद करेंगे तो आप भटकेंगे नहीं, आप अपना अच्छा सा कॉन्सेप्ट बिल्ड कर लेंगे। तो गयासुद्दीन तुगलक मार्च के लगभग में, अप्रैल में निजामुद्दीन औलिया, उसके बाद छह महीने के समय के बाद ही निजामुद्दीन औलिया के मरने के छह समय, छह महीने के समय के बाद ही अमीर खुसरो की भी मृत्यु हो जाती है। तो यह है पूरा कॉन्सेप्ट। तो अब आप याद कर लीजिए कि आठ सुल्तानों का ही काल इन्होंने देखा था, समकालीन सुल्तान, ठीक। तो ये याद हुआ, कोई दिक्कत किसी को? हम्म, अब आगे बात करते हैं। बलबन के काल में यह मलिक छज्जू का पहली बार नौकर नियुक्त हुआ, यानी कि अमीर खुसरो। बलबन के रिश्तेदार था मलिक छज्जू, तो उसका नौकर अमीर खुसरो बना। नौकर यानी कि कोई छोटा मोटा वैसा काम करने वाला, ऐसा व्यक्ति नहीं कि जो आ, किसी अच्छे बड़े साहित्यिक या प्रशासनिक पद पर हो। तो ये ये आरंभ में बलबन के बड़े पुत्र शहजादा मोहम्मद का दरबारी था। तो सुल्तान है बलबन और शहजादा है मोहम्मद, दरबारी था। वहाँ से ऐसे मंगोल बंदी बनाकर ले गए, लेकिन फिर किसी तरह वो छूट आया और बलबन के दरबार में आकर आकर फिर रहने लगा। तो ये कॉन्सेप्ट मैं आपको बता चुका हूं, जब मैंने आपको बलबन पढ़ाया, आप देख लीजिएगा। इसे अमीर की उपाधि जलालुद्दीन खिलजी ने दी, यानी कि बलबन के बाद एक अच्छा शासक आया जलालुद्दीन खिलजी, इसको अमीर की उपाधि देता है, तो इसलिए इसको अमीर खुसरो कहा गया। जबकि खुसरो इसका उपनाम या तखल्लुस था, तो इसको खुसरो बोला जाता था। मेन नाम तो उसका यामिनुद्दीन मोहम्मद अबुल हसन है। तो अमीर आपको पता चला कैसे मिला, खुसरो कैसे मिला, ये भी आपको स्पष्ट हो गया होगा, ठीक। खुसरो इसको बोलते थे, उपनाम था इसका। उपनाम जैसे प्रेम से बोल देते हैं ना कि खुसरो, तो वहाँ के इसके कार्यों से प्रभावित होकर मूल नाम इसका ये है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये आ, स्लाइड है, ये फोटो है, इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। आगे बात करते हैं।
अब हिंदी फारसी का कुछ भी मिक्सचर हो, कोई बात हो, सब कुछ अमीर खुसरो। यह प्रथम मुस्लिम कवि था जिसने हिंदी के शब्दों का यूज किया, मुहावरों का यूज किया, मोस्ट इंपॉर्टेंट। दिल्ली सल्तनत का प्रथम भारतीय कवि एवं इतिहासकार, यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट। खड़ी बोली का आविष्कारक इसको माना जाता है, यानी कि जो दिल्ली और मेरठ के आसपास में, जो मेरठ और सहारनपुर की तरफ जो खड़ी बोली आजकल आप देखते हैं वो बोली जाती है, इस तरह की शुरुआती एक बोली जो कौरवी जिसको कहा गया है, ये बोली शुरुआती तौर पर अमीर खुसरो द्वारा दी गई थी। इसमें क्योंकि तुर्की, अरबी जो उधर के साइड के मध्य एशियाई शब्द हैं, इनका भी इसमें व्यापक प्रयोग किया गया। वरुण शेखर लिख रहे हैं ये तो नाइंसाफी है sir, हमको ये सब पढ़ाने का, हाँ वक्त की बात है, अब क्या बताएं उसमें, अब चूंकि आपको पढ़ाना ही था तो देख लीजिए online ही पढ़ा सकते हैं, तो इसका फ़ायदा अन्य को मिल रहा है। खड़ी बोली का आविष्कारक। इसके बाद हिंदी, उर्दू, फारसी एक साथ लिखने वाला विद्वान, मतलब आ, फारसी ये जानता ही था बेसिकली, ठीक है, हिंदी थोड़ा इसके काल में खड़ी बोली के तौर पर वर्णित की गई, उर्दू इनका मिक्सचर था, तो इस तरह से ये लैंग्वेज लिखने वाला एक तरह से पहला विद्वान माना जाएगा। इसने फारसी भाषा की कविताओं का पहली बार भारतीयकरण किया। फारसी की जो कविताएं हैं, क्योंकि फारसी लैंग्वेज मैंने पढ़ी है, तो आ, जैसे आ, मेरा नाम Surya Prakash है, तो आ, मेरे के लिए पता नहीं कोई वर्ड यूज़ करते होंगे, मुझे इतना ध्यान नहीं रहा जब मैंने काफ़ी समय पहले पढ़ा था। आ, है के लिए हस्तम या अस्तम यूज़ करते हैं, हस्तम। तो ये अब इस तरह से आ, इस प्रकार के शब्द जो अलग अलग तरह के शब्द हैं वो यूज़ होते हैं। वर्ड मीनिंग बहुत अच्छे से आपको तैयार करना होता है, कुछ भी आपको समझ में नहीं आएगा फारसी का, तो क्योंकि उसकी खुद की वर्ड मीनिंग अलग होती है। तो फारसी की कविताओं का भारतीयकरण, यानी कि उसको हिंदी में लिखा है इसने, हिंदी में लिखकर लोगों के सामने प्रस्तुत किया। तो ये था अमीर खुसरो का काम। फारसी में हिंदी का प्रयोग कर एक नई शैली चलाई जिसको सबक हिंदी या हिंदुस्तानी शैली कहा गया। तो ये सब जो मिक्सचर वाली बात है वो सब इसी की थी। मैं भारतीय तुर्क हूँ, हिंदी भी मैं उत्तर दे सकता हूँ, अरबी में बात करने के लिए मेरे पास मिस्री शक्कर नहीं है। ये अपनी पुस्तक एक कविताओं का संग्रह है गुरतुल कमाल, उसमें इसने लिखा है। ये भी इंपॉर्टेंट है, अब काफी बार आ चुका है। इसने हिंदुओं को कौवा मुख कहा, तो इस कौवा मुख आ, भी प्रश्न कहीं आ चुका है, इसे आप देख लें। जियाउद्दीन बर्नी की तुलना में तिथियों का ठीक प्रकार से उल्लेख किया। जियाउद्दीन बर्नी की अगर आप आगे हम बात करेंगे, जियाउद्दीन बर्नी ने अपने लेखन में प्रवीण सिद्दीकी बोल रहे हैं कि आपका नोटिफिकेशन नहीं मिलता। भाई आप एक काम करिए, पहले चैनल आपने सब्सक्राइब किया होगा तो नहीं किया उसे करके बेल आइकन आप दबा दीजिएगा। बेल आइकन वाला भी बहुत ज़रूरी बताया जाता है, मुझे तो ज़्यादा इतनी जानकारी नहीं है, तो बेल आइकन भी दबा कर देख लीजिए, हो सकता है आपका, आपके पास नोटिफिकेशन आने लगे। हाँ, तो जियाउद्दीन बर्नी, जियाउद्दीन बर्नी एक ऐसा इतिहासकार है जो बस लिखता चला है, उसको जहां जरूरत लगी कि अब ये लिखना है उसने लिखना शुरू कर दिया, कोई कालक्रम नहीं, कोई तिथियां नहीं, बस अपनी मन मर्जी लिखना शुरू किया है। जियाउद्दीन बर्नी का ये इतिहास लेखन का नेचर था। अमीर खुसरो तिथियों के हिसाब से बिल्कुल ठीक प्रकार से उल्लेख करता है, तो ये तुलना अगर पूछी जाए तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसने भारतीय ईरानी राग शैलियों का मिश्रण, जब मैंने संगीत पढ़ाया था आपको बता चुका हूं, ईरानी तंबूरा और भारतीय वीणा को मिलाकर सितार इसने बनाया, ऐसा माना जाता है, लेकिन सितार खुसरो खां एक मैं कल बता चुका हूं पिछली class में, तो आपको स्पष्ट हो गया होगा कि सितार का आविष्कारक सच में वास्तव में कौन है, तो वो आप कल वाली वीडियो जरूर देख लें, तो वहां मैंने विस्तार से आपको क्लियर किया हुआ है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे देखते हैं। हम्म। अब बहुत जल्द इसकी पुस्तकें शुरू होने वाली हैं अमीर खुसरो की। अभी तो ये प्रश्न चल रहे हैं जो इसे पूछे जाते हैं। तो अरबी मूल के कई राग, अमन, घोर, सनम, ये सारी चीजें इसने बनाई, संगीत में शामिल किया, ये सारी चीजें पूछी जाती हैं। गुरु निजामुद्दीन औलिया मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये सब इंपॉर्टेंट चल रहा है। उपाधि तुर्क अल्लाह, तुर्क यानी कि तुर्क, अल्लाह यानी कि महान, यानी कि तुर्कों में महान। निजामुद्दीन औलिया ने इसको तुर्क अल्लाह की उपाधि दी थी। इसको तूती ए हिंद, हिंद का तोता, अच्छा गाता था, हिंद का तोता भी कहा गया है। तूती ए हिंद या तूत, आप देख लें छोटी की मात्रा और लगाकर इसे मिला देते हैं, वो सब ठीक है, लेकिन सही है तूती ए हिंद यानी कि हिंद का तोता। मृत्यु इसकी वही मैंने आपको बताया कुछ अक्टूबर 1325 के करीब में हुई थी। और निजामुद्दीन, गुरु निजामुद्दीन औलिया के मृत्यु के छह महीने बाद फिर इसका मन लगना जीवन में, सांसारिक जीवन में कम हो गया, परेशान रहने लगा और छह महीने बाद इसकी भी मृत्यु हो जाती है। तो मोहम्मद बिन तुगलक की बस शुरुआत ही थी और गुरु चेले खत्म। पुस्तकें शुरू हो जाती हैं। किरान उस सादैन, सादैन भी एक ही बात है, सादैन या सदाइन एक ही बात है, ठीक। यह पहली ऐतिहासिक मसनवी, मसनवी का मतलब होता है जो काव्य में लिखा जाए, तो ऐतिहासिक मसनवी है, इतिहास पर आधारित है। बारह सौ नवासी में इसको इसने पूर्ण किया, कविता के समान इसको कहेंगे। और इसने इसे कैकुबाद के काल में लिखा गया, यानी कि कैकुबाद का अच्छा खासा वर्णन इसमें इसने दिया है किरान उस सादैन ने।
इसमें कैकुबाद और उसके पिता बुगरा खां के अवध में मिलन का वर्णन है। ये इंपॉर्टेंट बात है, पूछ लिया जाता है कि ये जो बुगरा खां और कैकुबाद की कहानी आपको बता चुका हूँ, बुगरा खां की आप पिछली वीडियोस देखें, बलबन बाली में ही बताया हुआ है, तो वो मिलन का वर्णन इस, इस पुस्तक में है। पान को मुख की दुर्गंध दूर करने वाला बताया गया, तो काफी अच्छी बात है भारतीयों के लिए, भारत के लिए कि एक पान की व्यवस्था भी हमारे उस समय भारत में होती थी, तो ये then Bharat की है कि दुर्गंध दूर करने वाला बताया गया है। तो किस बुक में है? किरानुसादैन में अमीर खुसरो ने कहा है। तो ये आप इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर आगे देखते हैं। अगली पुस्तक है मिफ्ताउल फतूह। ठीक, मिफ्ताउल फतूह यानी कि विजय को लेकर है, जलालुद्दीन काल, जलालुद्दीन के काल की जो विजय है उनका इसमें उल्लेख है। खजाइन उल फतूह या तारीख अलाही एक ही बात है। खजाइन उल फतूह यानी कि फतेह यानी कि विजयों का खजाना, खजाइन। तारीख अलाही, अलाई यानी कि अलाउद्दीन खिलजी का तारीख यानी कि इतिहास। उर्दू में जो तारीख है उसका अर्थ होता है इतिहास, तारीख का मतलब इतिहास होता है। तो अलाउद्दीन खिलजी का इतिहास यह गद्य में लिखा गया है, कोई मसनवी नहीं है, गद्य में प्रोज में लिखा गया है। इसमें अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल के प्रथम 16 वर्षों तथा उसके दक्षिणी अभियानों का वर्णन है। तो दक्षिण अभियान और प्रथम 16 वर्ष बहुत ज्यादा आता है, पूछा जाता है कि ये किसने बताया, किसने लिखा। आपके कुछ प्रश्न देख लें। वरुण लिख रहे हैं मास्टर्स एकेडमी, वरुण मुकेश का दो नंबर से नेट रह गया, इस बार हो जाएगा। हाँ बिल्कुल, मुकेश पढ़ने वाला छात्र है और मुझे लगता है हो जाएगा उसका, और आप भी होनहार हैं। और आपका भाई का एसएससी इंस्पेक्टर में चयन हुआ है तो उसके लिए आपको बधाई देते हैं। और ये सब हमारे पुराने छात्र हैं, अब धीरे धीरे उपलब्धियां बटोर रहे हैं, अच्छी बात है। हाँ, तो दक्षिण अभियान की चूंकि इंपॉर्टेंट बात है अलाउद्दीन खिलजी के काल का कि दक्षिण के अभियान जो मलिक काफूर वाले थे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो किसमें वर्णन है? तारीख अलाई में या खजाइन उल फतूह, एक ही बात है। अमीर खुसरो मलिक काफूर के दक्षिण अभियानों में उसके साथ गया था, यानी कि अमीर खुसरो इन अभियानों में, दक्षिण अभियानों में साथ गया था काफूर के साथ। दक्कन के बाजारों का उल्लेख, चूंकि दक्षिण में जाएगा तो वहां के बाजारों का भी उल्लेख अमीर खुसरो जाहिर सी बात है करेगा। अलाउद्दीन खिलजी के काल में मंगोल आक्रमणों का भी इसमें वर्णन है। अलाउद्दीन का राजत्व सिद्धांत भी इस बुक में है कि अमीर खुसरो बताता है कि अलाउद्दीन खिलजी की नज़र में राजा क्या होता है, उसके क्या दायित्व हैं, उसको किस प्रकार से जनता के समक्ष अपना डर भय भौकाल बनाना चाहिए। तो इस प्रकार की चीज़ें, इस प्रकार के जो विचार हैं वो इसी तारीख अलाई पुस्तक में अमीर खुसरो लिखता है। तो बहुत अच्छा प्रश्न है, काफ़ी बार आ चुका है। जौहर प्रथा, चूंकि अमीर खुसरो जो इसके राजस्थानी आक्रमण है वहाँ भी गया था राजस्थान के क्षेत्र में, तो वहाँ पर जौहर प्रथा भी महिलाओं द्वारा की जाती थी, ठीक। तो वो जौहर प्रथा का भी उल्लेख इस बुक में अमीर खुसरो करता है। अगली पुस्तक है आशिका। अगली पुस्तक है आशिका। अलाउद्दीन खिलजी का पुत्र है खिज्र खां के कहने पर देवल देवी और खिज्र खां की इसमें प्रेम कहानी का वर्णन है। इस कारण इस पुस्तक को देवल देवी खिज्र खां के नाम से भी जाना जाता है। तो इसमें किसका वर्णन है, कौन है, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, आशिका। ठीक। मंगोलों द्वारा मंगोलों द्वारा अमीर खुसरो को बंदी बनाए जाने का वर्णन इसी बुक में है। यानी कि अमीर खुसरो बताता है कि मुझे मंगोल उठाकर ले गए, बंदी बनाकर ले गए, जब आ, मैं आ, बलबन के पुत्र शहजादा मोहम्मद का दरबारी था। तो ये बात इसी में लिखी है, ये भी कई बार पूछी जा चुकी है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ चल रही है, बहुत ध्यान से देखिए, अच्छे से इसको याद कर लीजिए। और आगे देखते हैं, इसमें देशभक्ति का भी व्यापक उल्लेख इस बुक में किया है, ठीक, देशभक्ति की बातें भी हैं। अलाउद्दीन खिलजी के काल के अंतिम पीड़ादायी घटनाओं का भी वर्णन होने के कारण यह दुखांत मसनवी है, यानी कि दुखांत यानी कि पीड़ादायी अलाउद्दीन खिलजी का अंतिम समय काफी पीड़ा में रहा, क्योंकि घर वाले उसकी सुनते नहीं थे, पत्नी बिल्कुल नहीं उनको पूछती थी, और मलिक काफूर तो बस अपनी चलाने पर लगा हुआ था। तो ये सारी चीज़ों का वर्णन इस बुक में है। अगली बुक नूर सेपेहर यानी कि नौ आकाश। नौ आकाश यानी कि नौ प्रकार के नौ आकाश या नक्षत्रों की बात इसमें की गई है, और हर एक चैप्टर को लेकर एक आकाश या एक नक्षत्र के बारे में कहा गया है कि शनि है, मंगल, तो इस तरह से वर्णन है। इसे अमीर खुसरो ने किसी के कहने पर नहीं लिखा, उसने खुद इसको लिखा है। इसमें नौ अध्याय हैं, नौ आकाश यानी कि नौ अध्याय, जिसमें से प्रत्येक अध्याय किसी आकाश या ग्रह से जुड़ा हुआ है, किसी आकाश या ग्रह से जुड़ा हुआ है। ये एक बिल्कुल नई बात है, ये आपको पता होनी चाहिए, मोस्ट इंपोर्टेंट में इसको रखें कि हर जो है जो चैप्टर है, हर चैप्टर में एक शुरुआती तौर पर किसी आकाश या किसी ग्रह का, किसी नक्षत्र का वर्णन से इसको जोड़ा गया है। इसमें कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, जो अलाउद्दीन खिलजी का बेटा है, उसका बिल्कुल चापलूसी वाला वर्णन इसमें दिया गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अमीर खुसरो ने अपने जो समकालीन सुल्तान थे उनको लेकर क्रम से है कौन कौन सी पुस्तकें लिखी, इनको क्रम में लगाएंगे तभी आपको याद होंगी, वरना ये बिखरा हुआ आपके दिमाग पर रहेगा। कॉन्सेप्ट के तरीके से इसको पढ़ना है, वो उसको बाद में देखेंगे, पहले ये देख लें क्या क्या लिखा हुआ है।
भारत की जलवायु, पशु पक्षी यानी कि जो प्राकृतिक वर्णन है वो अच्छा खासा किया है इस बुक में, मोस्ट इंपोर्टेंट बात। भारत की तुलना स्वर्ग के उद्यानों से की गई है। भारत की प्रशंसा में गीत भी इसमें लिखा है। भारत की श्रेष्ठता के दस कारणों का उल्लेख करता है और भारत को अंक पद्धति, चतुरंग यानी कि शतरंज जैसे कहा गया, इसका जन्मदाता भी बताता है। तो ये भारत की प्रशंसा वाली बात, भारत की प्राकृतिक जो खूबसूरती है वो इसमें बताया गया है। दिलशाद कह रहे हैं sir खजाइनुल फतूह pcs में पूछा गया था। ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे, आप निरंतर बने रहिए। इसमें जितना भी आपको बताया गया इससे बाहर कुछ भी नहीं जाना। pcs UPSC के लिए इससे बाहर कुछ भी नहीं जाना, नेट के लिए, ठीक। तो ये बस आप लगातार नियमित रूप से इसका अध्ययन करते रहिए, पढ़ते चलिए, कोई भी समस्या दिक्कत नहीं आएगी, चीज़ें रटनी भी नहीं पड़ेंगी। आगे इसकी पुस्तकें काफ़ी ज़्यादा हैं तो मैं आपको बिल्कुल एक क्रम बना दूंगा कि आपको रटने की आवश्यकता भी नहीं पड़ेगी। तो पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हम्म, इसके बाद है तुगलकनामा। ये अंतिम ऐतिहासिक मसनवी यानी कि काव्य परक वर्णन जिसमें इतिहास का उल्लेख है। यह गयासुद्दीन तुगलक के साथ बंगाल अभियान पर भी गया था, तो ये गयासुद्दीन तुगलक के काल का वर्णन है इस वाली बुक में, ये आपको पता होना चाहिए। खमसा एक बुक है, पांच जो रोमांटिक मसनवियां इसमें दी गई हैं, रोमांटिक या रूमानी। खमसाए पंचगंज भी इसको बोला जाता है। और तो जो रोमांटिक और जो निजामुद्दीन औलिया को ये समर्पित की गई हैं, अलाउद्दीन खिलजी को ये दी गई थी, यानी कि दी अलाउद्दीन खिलजी को थी, लेकिन समर्पित जो की जाती हैं कि ये इनके चरणों में समर्पित इस तरह से, तो किसको याद करके जो लिखा गया है वो निजामुद्दीन औलिया है, ठीक। शीरी फरहाद, ये जो बिल्कुल प्रेम कहानियां हैं कुछ इसमें, शीरी फरहाद, लैला मजनू, मतलाउल अनवर, हस्त बहिश्त, आईने सिकंदरी, ये दो का नाम तो आपको अच्छे से पता होना चाहिए कि शीरी फरहाद और लैला मजनू की जो कहानी है, प्रेम कहानी है, वो उसकी शुरुआत करने वाला, जो उसको काव्य रूप देने वाला व्यक्ति अमीर खुसरो ही था। ये बहुत बार पूछा गया है और इसमें इतना ज्यादा नहीं आता। गुरतुल कमाल एक काव्य है, इसकी भूमिका में अपनी जीवनी के बारे में बताता है अमीर खुसरो गुरतुल कमाल में। एजाज खुसरवी गद्य में लिखा गया है। अफजल अफजल उल फवायद, ठीक, गद्य में लिखा गया। अमीर खुसरो ने अपने गुरु निजामुद्दीन औलिया, यानी कि एक प्रकार से मलफूजात है। मलफूजात का मतलब है किसी धार्मिक व्यक्ति से, किसी सूफी से बातचीत करते समय उसकी पूरी बातचीतों का जो प्रश्न पूछना, उसके उत्तरों का सारा वर्णन करना एक किताब में, उसको मलफूजात कहते हैं। तो एक प्रकार से मलफूजात है कि गुरु से बातचीत हो रही है और उसका वर्णन फिर फुर्सत में आकर अमीर खुसरो एक लिपिबद्ध करते हैं, एक बुक लिखते हैं, तो उसका नाम है अफजल उल फवाइद। ये बहुत ज्यादा पूछी जाती है, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
तो क्लियर हो गया होगा शीरी फरहाद लैला मजनू जो ये एक प्रेम कहानियां हैं वो कहाँ से शुरुआत होती है इनकी लेखन में, तो वो यही है। इसके बाद अब अमीर हसन अगले व्यक्ति अब शुरू हो गए हैं, तो अमीर हसन को अब कल study करेंगे, काफ़ी ज़्यादा समय हो चुका है। तो आपको class कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं। लोमन वर्मा जुड़ चुके हैं, मनीष गौतम जुड़ चुके हैं, थोड़ा सा आप लोग लेट हो जाते हैं, समय से जोड़ा करिए। आ, sir यूपी स्पेशल भी करा देना, बिल्कुल कराएंगे। हाँ, यू अब उत्तर प्रदेश में आप सभी को पता हो कि उत्तर प्रदेश के pcs में जो ऑप्शनल सब्जेक्ट है वो हटाया जा चुका है और उसकी जगह उत्तर प्रदेश के ही दो paper अब हुआ करेंगे। तो अब उत्तर प्रदेश पर बहुत अच्छी निगाह नज़र बनाने की आवश्यकता है अगर आप pcs यूपी का दे रहे हैं तो वो भी कराया जाएगा। वो notes भी आपको हमारे पता है किस स्तर के होते थे। इन notes में आपको ऐसा लगता हो कहीं किसी कॉन्सेप्ट में कमी हो या कुछ आप कोई संशोधन इस तरह का चाहते हैं तो मुझे ज़रूर बताएं। और आ, कोई प्रश्न हो किसी का, कोई बात, तो वो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं ताकि हम संशोधनों के साथ आ सकें। तो class कुछ ऐसी साधारण सी नहीं लग रही होगी आपको कि बस आया और कोई स्टाइल मारी और दो चार स्लाइड्स दिखाई और चीज़ें नहीं छूटनी चाहिए। मेरा मानना है कि चीज़ें नहीं छूटनी चाहिए। आप सभी के मा के notes में कॉन्सेप्ट पूरे होने चाहिए, चाहे थोड़ा समय ज़्यादा लग जाए, लेकिन class कंप्लीट इस तरह से ही होनी चाहिए, ये मेरा विश्वास है। सरकारी कामों के लेखे जोखे को क्या कहते हैं, मनीषा गौतम का प्रश्न है। अब सरकारी काम का लेखा जोखा आप किस में पूछ रहे हैं? आप जो मुस्तौफी है या मुशरिफ है, जो इस तरह से पदों के बारे में बताया गया है आपको, तो आप दिल्ली सल्तनत के केंद्रीय शासन प्रशासन वाली वीडियो देखिए तो आपको सब कुछ उसमें विस्तार से मैंने बताया हुआ है। तो साथियों, आपको आज की class कैसे लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, लाइक अवश्य करें इस वीडियो को और शेयर अधिक से अधिक करें ताकि अधिकतम छात्र इसका लाभ ले सकें। Thank you.